अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, welcome to my channel. दोस्तों, ये कहानी है एक ऐसी बिल्ली की जिसे इंग्लैंड में हीरो माना जाता है और इस बिल्ली ने कई मेडल भी जीते हुए हैं। इसे Simon Cat कहते हैं। आइए इसकी इंटरेस्टिंग कहानी जानते हैं। दोस्तों, ये वक्त था मार्च 1948 का, जब हांगकांग के एक जजीरे पर एक बिल्ली खाना ढूंढ रही थी। इसकी उम्र तब एक साल थी और तभी एक ब्रिटिश सेलर की नजर इस बिल्ली पर पड़ गई। ये ब्रिटिश सेलर सत्रह साल का एक लड़का था और इसका नाम जॉर्ज था। दोस्तों, जॉर्ज अपनी शिप पर सफर करके इस जजीरे पर आया हुआ था। इस लड़के की शिप पर काफी चूहे हुआ करते थे, तो इसने सोचा क्यों ना इस बिल्ली को अपने साथ लेकर जाया जाए ताकि चूहों का खात्मा हो पाए। जॉर्ज इसे अपने साथ ले आया और इस बिल्ली का नाम Simon रख दिया। तो वक्त गुजरता गया और ये बिल्ली फौज के साथ मुख्तलिफ शिप्स में सफर करती थी। इसका काम फौजियों का हौसला बढ़ाना होता था और शिप से चूहों का सफाया करना। हैरत की बात तो ये है कि इस बिल्ली को भी ब्रिटिश आर्मी का एक हिस्सा समझा जाता था। बहरहाल ये वक्त था अप्रैल 1949 का, जब एक एमेथिस्ट नामी ब्रिटिश बहरी जहाज चाइना के एक दरिया Yangtze River में सफर कर रहा था। इस ब्रिटिश जहाज में ब्रिटिश फौज यानी बरतानिया के फौजी सफर कर रहे थे। ये बिल्ली भी इसी जहाज में मौजूद थी। इस वक्त चाइना में खाना जंगी चल रही थी। बरतानिया का इस जंग से कोई ताल्लुक नहीं था, इसलिए ये अपना बहरी जहाज बगैर किसी खौफ खतर के लेकर जा रहे थे। लेकिन अचानक इन पर चाइना ने हमला कर दिया। इन पर 50 गोले फायर किए गए। दोस्तों, देखते ही देखते इस शिप को आग लग गई। नौ अफराद मर गए और 27 अफराद शदीद जख्मी हो गए। लेकिन उस बिल्ली का क्या हुआ? कहा जाता है कि वो बिल्ली जहाज के कैप्टन के कैबिन में थी और ये कैप्टन की टोपी के नीचे छुप गई। जहां इस हमले में कई फौजी मारे गए, वहां ये बिल्ली बच गई। लेकिन बिल्ली की हालत शदीद खराब थी, ये बेहोश हुई हुई थी और बहरी जहाज बुरी तरह से डैमेज हो चुका था। फौजियों ने बड़ी मुश्किल से बहरी जहाज को एक किनारे पर खड़ा किया और इन्होंने यहीं पनाह ले ली। दोस्तों, तब बरतानिया चाइना से मुज़ाकरात कर रहा था कि इनके फौजियों को वहां से आने दिया जाए। तभी इस बिल्ली को एक आर्मी ऑफिसर जॉर्ज ने उठा लिया। बिल्ली की हालत काफी खराब थी। जॉर्ज ने बिल्ली का काफी ख्याल रखा। ये लोग अभी शिप में ही रह रहे थे। शिप में शोक का आलम था क्योंकि उनके सामने उनके काफी जवान शहीद हो गए और दोस्तों बिल्ली का चेहरा भी जला हुआ था। बहरहाल दोस्तों, ये बिल्ली कुछ दिनों में ठीक हो गई और इसने अपना काम दोबारा शुरू कर दिया। लेकिन ये बहरी जहाज अभी भी यहीं फंसा हुआ था। वक्त गुजरता गया। इन फौजियों के पास अब खाना भी खत्म होता जा रहा था। इन्हें लग रहा था कि अब ये यहीं पर ही मर जाएंगे। इन्हें यहाँ पर तीन महीने हो चुके थे। लेकिन दोस्तों, खुशकिस्मती से बरतानिया की हुकूमत के चाइना से मुज़ाकरात कामयाब हो गए और पूरे 101 दिन के बाद इन्हें वहां से जाने दिया गया। दोस्तों, बहरी जहाज में फ्यूल तो काफी कम था, लेकिन इन्होंने कोशिश करके बहरी जहाज को अपनी मंजिल तक पहुंचा दिया। दोस्तों, जब ये फौजी बरतानिया पहुंचे तो ये हीरो बन चुके थे। इन्हें वहां काफी अच्छा प्रोटोकॉल दिया गया और दोस्तों इनके साथ ही बिल्ली भी हीरो बन चुकी थी। Simon नामी बिल्ली को काफी मेडल भी दिए गए। अब ये बिल्ली बरतानिया में सेलिब्रिटी बन चुकी थी। इस बिल्ली को Dickin Medal भी दिया गया, जो बरतानिया में उन जानवरों को दिया जाता था जिन्होंने दूसरी जंग अजीम में हिस्सा लिया था। दोस्तों, इस बिल्ली को बरतानिया में काफी प्रोटोकॉल दिया गया। Simon नामी इस बिल्ली की डेथ 18 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हुई थी और बरतानिया में बाकायदा इसकी कब्र भी मौजूद है और आज भी इस बिल्ली को बरतानिया में हीरो समझा जाता है। सो फ्रेंड्स, ये थी स्टोरी Simon नामी बिल्ली की। सो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको वीडियो इंटरेस्टिंग लगी हो तो लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।